सब्सक्राइब करें मेरे इस यूट्यूब चैनल को और दबाएँ बेल आइकन, जिससे आप पाएँगे और महत्वपूर्ण एवं रोचक जानकारियाँ और मेरे सारे नए वीडियोस।
नमस्कार दोस्तों, भगवान आप सभी का भला करे और आपकी सारी इच्छाएँ एवं मनोकामनाएँ पूरी हों। दोस्तों, आज मैं आप सभी को इस हाथ से रिलेटेड महत्वपूर्ण जानकारी व्यक्त करूँगा, जिसमें सर्वप्रथम यहाँ पर आपके फिंगर के एनालिसिस के बाद इस पूरे पाम का एनालाइज कर आप सभी के सामने व्यक्त करूँगा। तो यहाँ पर सबसे पहले आते हैं फिंगर के लेंथ पे। तो फिंगर के लेंथ आपके पाम के कंपेरिजन में नॉर्मल है, इसको ना ज़्यादा शॉर्ट कहेंगे ना ज़्यादा लॉन्ग कहेंगे, जो कि एक मिक्स टाइप ऑफ नेचर और पर्सनैलिटी को डिनोट करता है। इसका मतलब ये है कि जैसा सिचुएशन रहेगा उसके अकॉर्डिंगली अपने आप को ढाल लेना और उस समय परिस्थिति के अनुसार अपने निर्णय के अंदर बहुत जल्दी परिवर्तन भी कर लेना। यहाँ फिंगर के बीच में जो गैप मेंटेन हो रहा है ये बहुत इंडिपेंडेंट नेचर देता है, जिसके अंतर्गत कभी किसी से दब करके नहीं रह पाते और इंडिपेंडेंट वर्क करने की चाहत ज़्यादा होती है, क्योंकि इस प्रकार के फिंगर के गैप को फ्रीडम ऑफ एक्शन कहा जाता है, जिसके कारण आप सुन सबके लेंगे लेकिन अंततः करेंगे अपने मन की ही। और यहाँ पर आपकी जो लिटिल फिंगर है उसकी लेंथ अच्छी है, क्योंकि थर्ड फिंगर के फर्स्ट पोर तक पहुँच रहा है, तो उस कंडीशन में कम्युनिकेशन स्किल या मार्केटिंग स्किल, वर्क मैनेजमेंट अच्छा होता है। जो भी काम अपने हाथ में लेंगे अपने ओर से हंड्रेड परसेंट एफर्ट्स डाल उस काम को परफेक्टली डन करेंगे। तो यहाँ पर आपको बिजनेस में सक्सेस मिलने के चांसेस बहुत ज़्यादा ब्राइट है। और भी ऐसे रीजन्स है आपके पाम में जो दर्शाते हैं कि बिजनेस के थ्रू ट्रिमेंडस ग्रोथ और सक्सेस मिलेगा और कब से मिलेगा, ये अभी आगे चर्चा करते हैं। तो जब लिटिल फिंगर की लेंथ अच्छी हो और मरकरी माउंट पर भी मल्टीपल्स लाइन हो जो कि आपके हथेली में है, तो इस कंडीशन में एक समय पे एक से ज़्यादा काम बड़ी सरलता से संभाल लेते हैं, क्योंकि मल्टीटास्किंग नेचर होता है। इसीलिए दस काम भी हो तो सही समय पर सही ढंग से उसको अंजाम दे पाने में सक्षम रहेंगे। थर्ड फिंगर की लेंथ स्ट्रॉन्ग है, जिसके कारण ये रिस्क टेकिंग नेचर देता है। तो जीवन में कोई भी नया काम करने से पीछे नहीं हटेंगे और कोई भी रिस्क लेने से, यानी लोन पर भी अगर काम करना पड़े तो बड़ी सरलता से आप जो है रिस्क लेकर के कार्य कर पाने में जीवन में सक्षम रहेंगे। तो ये सेल्फ मेड पर्सनैलिटी को भी दर्शाता है, जिसके कारण खुद के मेहनत पराक्रम से जीवन में तरक्की करने वाले रहते हैं। फर्स्ट फिंगर यहाँ पर शॉर्ट है, इस कारण down to earth type of personality होता है। इसका मतलब ये निकल के आता है कि ईगो, एटीट्यूड इस प्रकार का कोई मसला ऐसे देखने को नहीं मिलता है। फैमिली से ज़्यादा सुख नहीं मिल पाता इस कंडीशन में, क्योंकि फैमिली से ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस फुलफिल नहीं हो पाते हैं। इसके अलावा यहाँ पर थर्ड और सेकंड फिंगर पूरा का पूरा कंजंक्ट है। इस कंडीशन में सोचते बहुत ज़्यादा है, कर थोड़ा कम पाते हैं। और वहीं देखा जाए तो आपको फर्स्ट फिंगर भी थोड़ा सा टिल्टेड है, तो इस कंडीशन में आपको धार्मिक बनाने वाला रहेगा। यहाँ पर फिंगर के ऊपर सीधी खड़ी रेखा मित्रतापूर्वक स्वभाव को दर्शाती है, तो फ्रेंडली नेचर अप्रोच में किसी प्रकार से कोई तकलीफ यहाँ है नहीं। और फिंगर के जो नोट्स है वो भी यहाँ डेवलप ठीक है, जो एक स्पष्टवादी किस्म के नेचर को दर्शाता है, जिसके अंतर्गत सीधे स्पष्ट रूप से बातचीत करना, सुनना, विचारना बेसिक नेचर में होता है। फेलेंजेस इंटरनल मार्क्स दोनों डेवलप ठीक है, तो स्टेमिना, एनर्जी, रोग प्रतिरोधक क्षमता ठीक रहेगा।
जहाँ पर थंब का जॉइंट पॉइंट है वहाँ मांसल अच्छा है, सेल्फ रिस्पेक्ट बहुत होता है। इस कंडीशन में कभी किसी के सामने झुक नहीं पाते हैं, ना ही किसी से दब के रह पाते हैं, क्योंकि अपने रूल्स रेगुलेशन एथिक्स के बियॉन्ड कोई भी काम करना पसंद नहीं करते। इसीलिए यहाँ पर देखा जाए तो जब इंडिपेंडेंट वर्क करेंगे तो आपका वर्क के ऊपर, अपने काम के ऊपर पकड़ रहेगा, क्योंकि जिनका थंब स्ट्रांग होता है ऐसे जातक जॉब में अनसेटिस्फाइड इसलिए भी होते हैं क्योंकि वहाँ पर दूसरों की सुन करके करनी पड़ती है। लेकिन जो बिजनेस होता है उसमें खुद ब खुद मालिक होते हैं, तो उसमें अपना पूरा एफर्ट्स डाल सही ढंग से काम करवा पाते हैं। बिजनेस में ग्रोथ हो या ना हो ये अलग फैक्टर है, लेकिन इंटरनल सेटिस्फेक्शन मिलेगा, ये सबसे इंपॉर्टेंट है जो आपके जीवन में होगा व्यापार के द्वारा। सेकंड फैलेंज स्ट्रॉन्ग ज़्यादा है तो ये लॉजिकल पर्सनैलिटी को और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करता है। और वहीं देखा जाए तो यहाँ पर यव का चिन्ह है लेकिन ओपन है, इस कंडीशन में फोकस में थोड़ी कमी आती है। पैसा जिस जीवन में आता ठीक है लेकिन रुकता नहीं है, खर्चे ज़्यादा देखने को मिलते हैं। पाम का साइज स्क्वेरिश में कन्वर्ट हो रहा है जो एक हार्ड वर्किंग नेचर को दर्शाता है। अगेन मेहनत में कोई कमी नहीं रहता, अपने खुद के पराक्रम के बदौलत किसी भी काम को सही ढंग से अंजाम दे पाने में सक्षम रहते हैं। अब यहाँ पर आते हैं जुपिटर के ऊपर, तो जुपिटर पे आपकी प्रोग्रेस लाइन बहुत अच्छी देखने को मिलेगी। ये प्रोग्रेस लाइन एम्बिशियस नेचर को दर्शाता है, जिसके कारण अपने थिंकिंग से या हाई थिंकिंग जो अप्रोच है या लाइफ के प्रति जो ड्रीम डिज़ायर है उसके प्रति कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करते हैं। जो सोचा है वो करके दिखाना है। इसको प्रोग्रेस लाइन भी इसलिए ही कहा जाता है क्योंकि आप जैसे जातकों का लाइफ के प्रति जो एफर्ट्स है वो कंटिन्यू बना रहता है। तो यही रीज़न है कि धीरे धीरे कर अपने सारे इच्छा अरमानों को पूर्ण कर पाते हैं। अगर यहाँ एज कैलकुलेट करेंगे, बहुत कम उम्र है, ये चौदह की उम्र है, दूसरी अठारह की उम्र है, और यहाँ पर फाइनली जो लाइफ लाइन या माइंड लाइन इंडिपेंडेंट हो रहा है तब उम्र हो रही है आपकी चौबीस। तो चौबीस की उम्र से अपने खुद के दम पर काम करना या इंडिपेंडेंट फुली हो जाना वैसे योग यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। जुपिटर के ऊपर एक छोटा सा स्क्वायर का साइन है जो मैरिज के बाद में प्रॉपर्टी और प्रॉस्पेरिटी दोनों बढ़ाता है। ये बहुत लक्की और बहुत पॉजिटिव साइन होता है। जब इस प्रकार का साइन इंडिपेंडेंट देखने को मिले तो जो पार्टनर होता है वो बहुत ज़्यादा डेडिकेटेड, ऑनेस्ट, लॉयल देखने को मिलता है। तो यहाँ पर देखा जाए तो लव मैरिज के कोई साइन इतने प्रोमिनेंट नहीं है, लेकिन आप मैरिड लाइफ से फुली सेटिस्फाइड रहेंगे, ये यहाँ पर पूरा का पूरा प्रोमिनेंट है। आप और आपकी जो मैरिड लाइफ है बहुत fruitful, beneficial, comfortable, smooth run करने वाली यहाँ पर रहेगी। तो ये जो स्क्वायर का साइन है ये आपको जो पद प्रतिष्ठा होता है, मान सम्मान समाज में, वो भी देने वाला रहेगा। इसलिए मैरिज के बाद भाग्य उदय आपका बहुत बढ़िया है। और वैसे भी जुपिटर यहाँ पर डेवलप ठीक है, तो इस कंडीशन में ये ज्ञान के साथ साथ दाम्पत्य सुख एवं तमाम तरह के जो बेसिक नीड्स पर रिक्वायरमेंट है उसको भी फुलफिल करने वाला होता है। इसके अलावा सैटर्न के ऊपर देखेंगे तो सैटर्न माउंट भी आपका डेवलप ठीक है। यहाँ पर जो छोटी छोटी रेखाएँ हैं ये बहुत ज़्यादा ध्यान भटकाती हैं, फोकस में कमी क्यों क्यों देता है, क्योंकि आप जैसे जातक हर क्षेत्र में अपना हाथ आजमाने हाथ आजमाते हैं। तो इस कंडीशन में temporary sources of earning life में बना ही रहेगा। सेपरेटली अगर बात करें यहाँ पर आपके फेट लाइन के बारे में, तो फेट लाइन आपके लाइफ लाइन से निकला है और मून लक लाइन है। इस कंडीशन में ये शादी के बाद भाग्योदय होने के 100 परसेंट चांसेस को दर्शाता है। इसके पीछे रीज़न ये रहता है कि लाइफ लाइन से निकली हुई रेखा खुद के मेहनत एफर्ट्स को डिनोट करती है। जो आप यहाँ पर पराक्रमी दिख रहे हैं और आपकी मेहनत कभी विफल ना होगी, ये उसका चिन्ह है। और जो मून लक लाइन है वो बाहरी दुनिया लोगों को रिप्रेजेंट करता है, जिसके कारण जो पार्टनर होता है वो भी इसी मून लक के अंतर्गत आता है। तो इस कंडीशन में दो दफ़ा भाग्योदय होता है, पहला तो शादी के बाद, दूसरा जन्म स्थान से दूर जाते से ही, क्योंकि उस कंडीशन में लोगों के द्वारा प्रोत्साहन, सहयोग के द्वारा धीरे धीरे कर उन्नति करते हैं। और अगर यहाँ पर ये एज कैलकुलेट करेंगे तो ये एज अप्रोक्सीमेटली थर्टी थ्री का निकल के आएगा। It means कि थर्टी थ्री के एज से अर्निंग कैपेसिटी बढ़ेगी और अपने मन मुताबिक काम आप कर पाएंगे, क्योंकि मून यहाँ पर आपके मन को भी डिनोट करता है। इसीलिए मन का तकरीबन सारी इच्छा मनोकामनाएं पूर्ण होने वाली रहती है। और ये दोनों रेखा कंजंक्ट हो गई है, यानी जुड़ गई है उम्र तकरीबन थर्टी एट में। इसका मतलब ये है कि थर्टी एट के बाद से और फ्लुएंट अर्निंग या ग्रोथ लाइफ में रहेगा। और सबसे अच्छी बात यह है कि रेखा सैटर्न तक पहुंच पाए तो इस कंडीशन में आप लाइफ में फुली सेटिस्फाइड रह पाएंगे। इसीलिए देर से ही सही, लेकिन तकरीबन आपकी सारी इच्छा अरमान जीवन में पूर्ण होने वाले रहेंगे। और ये बीच में जो ये रेखा देख रहे हैं शनि की, ये जीवन में कभी भी आपको विफल होने नहीं देगा। काम बेशक देरी से रुक रुक करके होगा, लेकिन आपको आत्मीय संतुष्टि निश्चित रूप से मिलने वाला रहेगा। यही रीज़न है कि आपका जो बुढ़ापा है वो भी बहुत हद तक सुखमय यहाँ पर देखने को मिल रहा है। जब भी शनि रेखा में से कोई भी रेखा निकल के सूर्य की तरफ जाती है तो ये बड़े लोगों से कनेक्शन देता है, जिसके अंतर्गत जो पावरफुल या जो बहुत ज़्यादा अथॉरिटिकल जो पर्सन्स होते हैं, जिनके हाथ में बहुत बड़े बड़े डिसीज़न लेने की काबिलियत होती है या जो बहुत बड़े घर से बिलोंग करते हैं, उन सबसे कनेक्शन होने के साथ साथ राजनीति से भी अवसर आपको जीवन में प्रदान होने वाला रहेगा। अब ये कब होगा इसका कोई डिसाइडिंग पीरियड यहाँ पर नहीं है, क्योंकि सूर्य रेखा के ऊपर अगर आए तो ये 46 का एज यहाँ पर दिखा रहा है। लेकिन जब इस प्रकार की रेखा निकलती है तो एकाएक राजनीति से लाभ या शासन से लाभ देखने को मिलता है। बीच की इस रेखा को विद्या रेखा कहते हैं, इसीलिए आपका जो ज्ञान है वो दूसरों के काम ज़्यादा आएगा। तो ये बिजनेस के लिए फूड जो है फ्रूटफुल होता है और एज अ कंसल्टेंट भी आप कोई भी वर्क कर सकते हैं, उससे भी आपको लाभ बहुत हद तक मिलेगा। अब आपको जॉब में अनसेटिस्फेक्शन इसलिए आया है क्योंकि यहाँ पर क्रॉस का साइन है। तो जब सूर्य के ऊपर क्रॉस का साइन होता है तो ये जॉब के रिगार्डिंग अनसेटिस्फेक्शन, अनस्टेबिलिटी देता है, क्योंकि कोई भी काम समय पर नहीं बन पाता है, ना ही क्लिक से बन पाता है। कितना भी काम कर लिया जाए लेकिन क्रेडिट नहीं मिल पाता है, ना ही कोई ग्रोथ दिख पाता है। और भागा दौड़ी तो इतनी रहती है जिसका कोई हिस्सा यहाँ हिसाब ही नहीं है। तो वो जो मेहनत है उसका कोई प्रोमिनेंट रिजल्ट या एक प्रकार से प्रोडक्टिविटी नहीं निकल पाता है। इसीलिए इस कंडीशन में जॉब के लिए मना भी किया जाता है। दूसरा ये है कि पिता से भी जो है मतभेद, वैचारिक मतभेद, अनबन देखने को मिलता है। लेकिन आपके लिए आपके फादर लक्की भी बहुत है, क्योंकि आपका जो सूर्य है उसकी स्थिति बहुत मजबूत है आगे जा करके, तो उनके द्वारा दिया गया आदेश या सुझाव आपको आगे चलकर बहुत ज़्यादा काम आने वाला रहेगा। यहाँ पर लूप ऑफ ह्यूमर की आकृति तो बहुत समय तक दुखी आप रह नहीं पाएंगे अपने जीवन में, कभी भी कुछ भी हो जाए, क्योंकि लूप ऑफ ह्यूमर हंसमुख हास्य कवि मनोरंजक किस्म के व्यक्तित्व को दर्शाता है। तो भले ही अपने खुद के लाइफ से कितने भी दिक्कत परेशानी में क्यों ना रहे, लेकिन दूसरों की खुशी में शामिल और दूसरों के जीवन से दुख हरने वाले आप यहाँ पर रहेंगे। उसका एक और इंडिकेशन है कि आपके जो मरकरी माउंट है उस पर मल्टीपल्स लाइन है, तो ये यहाँ पर बहुत अच्छा हीलर बनाता है, बहुत अच्छा सिंपैथेटिक नेचर देता है, जिसके अंतर्गत दूसरों का दुख दर्द समझना या खुद से जितना हो सकता है दूसरों को सहयोग प्रदान करना। इसीलिए आप अपने बातों से किसी को भी कन्विंस कर सकते हैं, बिगड़े से बिगड़ी बात अपनी बातों से बना सकते हैं, किसी को भी ईजिली अट्रैक्ट कर लेना, लोगों को बांधे रखने की सक्षमता, ये सब आपके अंदर बहुत ज़्यादा परफेक्ट देखने को मिल रही है। तो बिजनेस के लिए इसके अलावा चाहिए भी क्या रहता है। इसीलिए मरकरी माउंट पर जब सीधे खड़ी रेखाओं की श्रृंखला अधिक हो तो किसी भी प्रकार के व्यापार में आंख बंद कर चल जाइए, कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ पर आपका एक और क्वेरी था कि किस व्यापार से ज़्यादा लाभ है, तो ये क्वेरी गलत है। क्यों गलत है? क्योंकि आपके हथेली में मून लक लाइन है। तो जब हथेली में मून लक लाइन होती है तो जिस काम में मन लगता है आंख बंद कर उसमें जाइए, आपका भाग्य साथ देगा। क्योंकि मून आपके जैसे कि बताया गया कि मन को डिनोट करता है, तो जब भाग्य रेखा ही वहीं से निकल रहा है और ऊपर से आपकी खुद की मेहनत रंग दिखाते हुए दिख रही है, तो इन दोनों के कॉम्बिनेशन से बहुत सफल, समृद्ध और संतुष्टमय जीवन व्यतीत होने की योगों को दर्शाता है। इसीलिए ये कंफर्टेबल लाइफ और कंफर्टेबल अर्निंग का भी निशानी होता है। इसीलिए आपके द्वारा, मन के द्वारा किया गया काम से आपको संतुष्टि और सफलता दोनों मिलेगा। हृदय रेखा के अंत में गोपुच्छ की आकृति होना गुड सेंस ऑफ ह्यूमर और फ्लर्टी रोमांटिक नेचर को भी दर्शाता है। और हृदय जो रेखा है यहाँ से सीधे निकल के जुपिटर से कनेक्ट हो रही है, जो एक आशावादी किस्म के व्यक्तित्व को दर्शाता है। आप जैसे ज़्यादा वर्कोहलिक नेचर के होते हैं, खाली बैठना पसंद नहीं करते हैं और धोखा चाह करके भी किसी को नहीं दे पाते हैं, एक रुपये भी किसी का अपने पास नहीं रखेंगे। इसके अलावा यहाँ पर ऊपर की तरफ भी जो रेखा जा रही है थोड़ा भावुक किस्म का व्यक्तित्व देती है, लेकिन अपनी भावनाओं पर थोड़ा कंट्रोल आप करेंगे या हाइड करेंगे, दूसरों के सामने कभी दिखाते नहीं हैं अपनी भावनाओं को या अपना दुख दर्द को। बाकी ओवरऑल देखा जाए तो प्रैक्टिकल नेचर अप्रोच के लिए भी इस प्रकार का हार्ट लाइन अच्छा माना जाता है। यहाँ पर हार्ट लाइन में देखेंगे तो ऐसा कोई बहुत ज़्यादा दिक्कत है नहीं, हार्ट लाइन एकदम स्मूथली रन कर रहा है, तो स्वास्थ्य संबंधी कोई बड़ा कष्ट या दिक्कत परेशानी यहाँ पर नहीं है। माइंड लाइन के ऊपर प्रेशर जरूर दिख रहा है, जो उम्र अगर यहाँ देखेंगे तो उम्र निकल के आएगा 21 से लेकर के तकरीबन 24 का जो पीरियड है, इस पीरियड में मेंटल टेंशन प्रेशर ज़्यादा रहा है और कुछ मन का काम भी नहीं हुआ है और बेफिजूल की भागा दौड़ी भी रही है। एक प्रकार का बंधन योग इस समय पर रहा है, जिसके कारण आपको एग्रेशन भी इस पीरियड में बहुत ज़्यादा आया है। अब 24 के बाद से ये है कि माइंड लाइन पूरी इंडिपेंडेंट हुई और अंततः बायफोर्क का फॉर्मेशन हुआ। इसीलिए आपको पूरा का पूरा ध्यान व्यापार की तरफ जा रहा है, क्योंकि मस्तिष्क रेखा का पूरा झुकाव बुध की तरफ चल गया। तो इस कंडीशन में बिजनेस या किसी बिजनेसमैन के द्वारा बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस होने वाले रहते हैं और आपका जो माइंड लाइन है वो एकदम स्ट्रेट है, तो मेंटली आप बहुत ज़्यादा स्ट्रांग व्यक्तित्व के हैं। इसलिए तमाम बड़े से बड़े कष्ट या खराब से खराब परिस्थिति का भी सामना बड़ी सरलता से और इत्मीनान से कर पाने में जीवन में आप सक्षम यहाँ पर रहेंगे।
पहले क्या था कि मंगल की भूमिका थी तो उम्र 21 और 22 तक तो इतना जल्दीबाजी हड़बड़ी में निर्णय लेते थे, जिससे बहुत ज़्यादा नुकसान भी आपने झेला है और अपने गुस्से के कारण भी जीवन में बहुत एक प्रकार से दुख को सहा है। लेकिन ऐसा है कि यहाँ पर आगे चल करके ऐसा कोई भी योग नहीं, क्योंकि मंगल का जो नकारात्मक प्रभाव है वो कम होता यहाँ पर दिख रहा है। लाइफ लाइन के फ्लो में एक बहुत पॉजिटिव चेंजेस है, इस इस विषय में बहुत बार चर्चा भी किया जा चुका है कि जब लाइफ लाइन में ओवरलैप ऐसी होती है तो directly standard of living luxuries और रॉयल्टी व्यक्ति के जीवन में बढ़ता है। मतलब एका एक रातों रात दिन पलटने वाली बात हो जाती है। और अगर इस उम्र को यहाँ पर देखेंगे तो करेक्ट थर्टी फोर और थर्टी फाइव के बीच का ये पीरियड रहने वाला है। अब उसमें एक चीज़ आप कॉमन देखेंगे कि यहाँ पर सच में थर्टी फाइव के एज के बाद में कोई भी आड़ी तिरछी रेखा आपको काट के नहीं जा रही है। तो ये दर्शाता है कि जीवन जो है मक्खन जैसा रहने वाला है और ऊपर से विदेश यात्रा के सूचक भी बहुत अच्छे हैं आपके हथेली में। उम्र भी लंबी रहेगी क्योंकि केतु पर भी सिंबल का साइन है, ऊपर से स्वास्थ्य भी आपका अच्छा रहने वाला है। वहीं जीवन रेखा के उपरांत सहयोगी रेखा भी चल रही है तो उम्र तकरीबन 26 से आपको बाहरी दुनिया लोगों का या किसी अन्य व्यक्ति का सहयोग जीवन में मिलना शुरू हो गया, जो आगे मिलते भी रहेगा, जिसके अंतर्गत तमाम तरह के कष्ट, परेशानी, बाधाओं से हट पाएँगे। और यही रीज़न है कि यहाँ की आड़ी रेखा यानी राहु रेखा कोई बहुत ज़्यादा नकारात्मक प्रभाव नहीं दे रही है और यहाँ की आड़ी रेखा उम्र 32 से 36 के बीच में ही है, लेकिन आपको इन सब चीज़ों का अनुभव नहीं होगा, यानी कष्ट होगा, क्योंकि सहयोगी रेखा दुख हर लेगा आपका। अंदरूनी मंगल विकसित ठीक है, थोड़ा सा क्या है कि आप बहुत ज़्यादा प्लानिंग भी करते हैं, उसके अंदर चेंजेस जल्दी अडॉप्ट करते हैं, तो थोड़ा एग्रेशन जैसी चीज़ों से दूर रहें, क्योंकि बाहरी मंगल भी विकसित अच्छा है, तो जब भी कोई आपको चुनौती देगा तो बिल्कुल डट करके उस चुनौती का सामना करेंगे, ना कि बुद्धिमत्ता से काम लेंगे। इसीलिए जब भी कोई चैलेंज करे, चैलेंज को एक्सेप्ट ना करें, किसी भी प्रकार की बहसबाजी, हड़बड़ी, जल्दीबाजी और गुस्से में कोई भी काम ना करें। इन सारी चीज़ों से बच गए तो फिर जो आपका एनर्जी है वो सही जगह यूज़ हो पाएगा। शुक्र अच्छा डेवलप्ड है, ये कामुकता ज़्यादा देता है, लेकिन तमाम तरह के लग्जरीज, रॉयल्टी और गुड स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग का कारक भी है। इसलिए अच्छा घर बार, अच्छा गाड़ी बंगला सब अच्छे से मेंटेन आप अपने जीवन में कर पाने में सक्षम रहेंगे। तो शुक्र से तो ऐसे कोई दिक्कत आ नहीं रही है और ऐसा शुक्र बहुत बड़े शौकीन किस्म का नेचर देता है, जिसके अंतर्गत किसी न किसी चीज़ का लत भी लग जाता है। इसलिए गलत संगत आदत लोगों से इस कंडीशन में दूर रहने की आवश्यकता है। बाकी ऐसा शुक्र खर्चे बहुत कराता है दिखावटी चीज़ों पे, लेकिन तमाम तरह की इच्छा अरमानों को पूर्ति भी करता है। तो बस यही है कि जीवन में पैसा तो आएगा ठीक ठाक, ठीक ठाक इन द सेंस कि बहुत अच्छा, आपकी उम्मीदों से भी बहुत अच्छा, लेकिन रुकेगा नहीं, हमेशा हाथ से पैसा फिसलते रहेगा। केतु के ऊपर फिलहाल तो साइन डेवलप्ड हो ही रहा है। वैसे देखा जाए तो फिश सिंबल का साइन अवेलेबल है यहाँ पर एक प्रकार से देखा जाए तो, लेकिन अभी कोई प्रोमिनेंट साइन नहीं है। लेकिन यस, लाइफ में आपको सडन गेन और प्रोग्रेस होते रहेगा। आप धार्मिक यात्रा जरूर करते रहें साल भर में एक ना एक बार, उससे आपका भाग्योदय बहुत सही ढंग से देखने को मिलेगा। चंद्र के ऊपर आड़ी रेखा का जब फॉर्मेशन होता है तो ये यात्राओं का सौभाग्य दे, देता है, इसीलिए देश विदेश की यात्राएं भी देखने को मिलेगी।
और अपने जीवन में अपने मन का तकरीबन सारा काम कर पाएंगे। अभी क्या है कि अभी स्क्वायर के साइन आधे अधूरे हैं, तो जब इन फ्यूचर अगर ये कंप्लीट होता है इस प्रकार से, तब ये मल्टीपल प्रॉपर्टी आपको देने वाला रहेगा। तो धन के विषय में तो चिंता मत करिए, बस दिक्कत यही है कि आपके जीवन में धन रुकेगा नहीं, इसीलिए जब भी पैसा है कहीं ना कहीं इन्वेस्ट कर दें तो उससे पैसा रुकेगा भी, बचेगा भी और बढ़ेगा भी। जब उल्टे हाथ में शुक्र की तरफ से भाग्य रेखा प्रारंभ होती है तो जो जीवन साथी होता है वो पिछले कई जन्मों से साथ में रहता है, क्योंकि शुक्र यहाँ पर जीवन साथी को रिप्रेजेंट करता है हथेली में, और आपकी भाग्य रेखा ना कि जीवन रेखा से प्रारंभ हो रही है बल्कि ये शुक्र से प्रारंभ हो रही है। और जब शुक्र से भाग्य रेखा प्रारंभ हो तो वाइफ के या फिर हस्बैंड के जो भी पार्टनर रहते हैं उनके सत्कर्मों के द्वारा या उनके सजेशंस के द्वारा जीवन में उन्नति अच्छा मिलता है। इसीलिए दोनों रेखा एक साथ मिलकर आगे बढ़ रही है। इस कंडीशन में आपको पब्लिक सपोर्ट अच्छा मिलेगा। इस प्रकार की भाग्य रेखा वालों जा, वाले जातकों का घर से कनेक्शन कम होता है, लेकिन बाहरी दुनिया लोगों में अपनापन कनेक्शन बहुत स्ट्रांग देखने को मिलता है। इसलिए आपका भाग्योदय जन्म स्थान से दूर और शादी के बाद में ही है। अगर आप चाहते हैं व्यापार करना तो आप निश्चित रूप से खान पान के रिगार्डिंग, ट्रैवलिंग के रिगार्डिंग, जल तत्व के रिगार्डिंग, इंपोर्ट एक्सपोर्ट के रिगार्डिंग, फैशन डिज़ाइनिंग के रिगार्डिंग भी कर सकते हैं। इन सबसे लाभ मिलेगा। अन्यथा ये तो सिर्फ कुछ सुझाव दिए गए हैं, आपका जिसमें मन हो, जिसमें इंटरेस्ट हो, उसके अकॉर्डिंगली आप काम करिए, उसमें और ज़्यादा भाग्य में उन्नति आपको देखने को मिलेगा। तो ये थी सबसे महत्वपूर्ण बातें आपके हाथ के रिगार्डिंग। आशा करता हूँ सभी प्रश्नों का उत्तर मिल गया हो। तब तक आप अपना ध्यान रखें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।